Hello everyone, welcome to my channel competition tips. आज हम करेंगे कृषि टॉपिक के नेक्स्ट क्वेश्चंस की सीरीज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित फसल समूह में से किसे उस क्षेत्र में पैदा किया जाता है जहां वर्ष भर तापमान 20 से 30 डिग्री सेल्सियस और वार्षिक वर्षा 150 सेल्सियस सेंटी पचास सेंटीमीटर से अधिक होती है? ए रबड़, चावल, जूट, बी है चावल, गेहूं, मक्का, ऑप्शन सी है जू, जूट, चाय और ऑप्शन डी है चाय, कहवा, मक्का। यानी कि जहाँ तापमान 20 से 30 डिग्री सेल्सियस हो और वर्ष वार्षिक वर्षा 150 सेंटीमीटर से अधिक हो, उसमें कौन सी फसल होगी? तो इसका सही ऑप्शन है इतने वर्षा और इतने तापमान पे ऑप्शन ए रबड़, चावल और जूट की फसल होती है। इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A. Next question, Bharat में निम्नलिखित राज्यों में आ, कौन अधिकतम सिल्क सूत यानी कि सिल्क यॉन उत्पादित करता है? A Tamil Nadu, option B Punjab, option C Madhya Pradesh, option D Karnataka. कौन सबसे अधिक सिल्क सूत उत्पादित करने वाला राज्य है? तो इसका सही ऑप्शन होगा डी, कर्नाटक में सबसे अधिक सिल्क सूत उत्पादन होता है। ऑप्शन नंबर डी सही है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा समूह रेशे वाली फसलों यानी कि रेशे होती हैं जिसमें उन फसलों में से संबंधित है? ए पटसन, चना, अलसी, ऑप्शन बी मसूर, जई, ढैंचा, ऑप्शन सी है कपास, जूट, सनई और ऑप्शन डी है जूट, गेहूं, कपास। यानी कि वो कौन सी फसलें हैं जिनमें सबसे अधिक रेशे होते हैं? बताइए इसमें से सही ऑप्शन। इसमें सही ऑप्शन होगा सी, कपास, जूट, सनई। ये रेशों वाली हैं, कपास में रेशे होते हैं, जूट में सनई। इसका सही answer option number C. Next question, Bharat में जूट का सर्वाधिक क्षेत्र है यानी कि जूट कहाँ पर सबसे अधिक होता है? तो ए असम राज्य में, ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल राज्य में, ऑप्शन सी है बिहार राज्य में और ऑप्शन डी है मेघालय राज्य में। सबसे अधिक जूट का उत्पादन होता है ऑप्शन नंबर बी के साथ पश्चिम बंगाल में। यहाँ पर शायद साल में एक या दो फसल दो फसलें से भी ज़्यादा हो जाती है जूट। अंग्रेज़ों के टाइम से ही यहाँ पर सबसे अधिक उत्पादित हो रहा है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली कपास मिट्टी निम्नलिखित में से किस नाम से भी जानी जाती है? ये क्वेश्चन बहुत बार आया, अलग बदल बदल के क्वेश्चन दिया जाता है, यानी नाम दे के पूछ लिया जाता है कौन सी मिट्टी है या का, काली कपास मिट्टी के बाद ये है। तो इसमें है ये क्वेश्चन है, काली कपास मिट्टी निम्नलिखित में से किस नाम से भी जानी जाती है? ए बांगड़, बी खादर, ऑप्शन सी भूर या ऑप्शन डी है रेंगर। किस नाम से जानी जाती है का कपास मिट्टी को? तो इसका सही ऑप्शन है रेंगुर के नाम से वो जानी जाती है। बागड़ और खादर नदी से हैं, जिस जो भूमि बाढ़ में डूब जाती है और जो ऊपर रहती है उनमें से बांगर और खादर कहते हैं, नई या पुरानी उपजाऊ मिट्टी। तो ये बांगर और खादर के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाते हैं। मिट्टी का क्वेश्चंस तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्टली लगभग नब्बे परसेंट क्वेश्चंस हर एग्जाम में जीके में ये मिट्टी का और चट्टानों का आपको मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका सही था ऑप्शन डी। नेक्स्ट, सूची वन को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक फसल और सूची दो में है मौसम। ए में दिया है सूरजमुखी और उसके सामने दिया है एक में खरीफ वर्षा की। ऑप्शन बी है खरबूजा और ऑप्शन दो में जायद गर्मी की। ऑप्शन सी कपास तीन दिया है रबी सर्दी की। ऑप्शन डी है अलसी और फोर में दिया है सभी मौसम। यहाँ पे A B C D options दिए गए हैं तो इनको सही करिए। तो इसका सही ऑप्शन होगा option number B. Option number B के हिसाब से ए जो है सूरजमुखी वो कौन से मौसम में होगा? वो होगा सभी मौसम में। सूरजमुखी सभी मौसम में हो सकता है। और ऑप्शन बी जो है यानी कि खरबूजा कब होता है? खरबूजा होता है जायद गर्मी में। और कपास जो होता है वो होता है खरीफ वर्षा, उसको वर्षा की सिंचाई की आवश्यकता होती है इसलिए वो खरीफ की फसल है। और अलसी जो है वो रबी मतलब सर्दी में होती है। तो इसका सही ऑप्शन है option number B. Next question, ये सारे क्वेश्चंस यूपीएससी के प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये कि यही आपको ऐसे कैसे नहीं तो इनके ऑप्शंस की जगह क्वेश्चन बना दें, क्वेश्चन की जगह आंसर मिलेगा आपको। क्वेश्चंस चेंज नहीं होंगे, ये चेंज होती नहीं है मोस्टली क्वेश्चंस। निम्नलिखित में से कौन सी दशाएं कपास की कृषि के लिए अनुकूल हैं? ए ठंडा, आर्द्र और लघु ग्रीष्मकाल, ऑप्शन बी गर्म, आर्द्र और दीर्घ ग्रीष्मकाल, ऑप्शन सी है गर्म, शुष्क और दीर्घ ग्रीष्मकाल, ऑप्शन डी है शुष्क, उष्ण और दीर्घ ग्रीष्मकाल। यानी कि कपास की खेती होती है उसके लिए कौन सी जलवायु और कौन सा मौसम अनुकूल है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी गर्म, आर्द्र और दीर्घ ग्रीष्मकाल। ग्रीष्मकाल यानी कि उसे गर्म भी चाहिए होती है, उसे थोड़ी वर्षा भी चाहिए होता है आर्द्र, और गर्मी गर्मी ऋतु थोड़े ज़्यादा होती है। सर्दी में जब पाला पड़ता है तो ये फसल खराब होनी स्टार्ट होती है। इसका सही जवाब है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन प्राप्त होता है, यानी कि आधे से अधिक सोयाबीन भारत में किस राज्य में होती है? इसका मतलब है ए मध्य प्रदेश से, बी आंध्र प्रदेश से, सी महाराष्ट्र से और डी राजस्थान से। तो किस में से सबसे अधिक सोयाबीन हमें मिलती है? तो इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में आधे से भी अधिक सोयाबीन का उत्पादन होता है। ऑप्शन ए इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सोयाबीन का अग्रणी उत्पादक है। वही क्वेश्चंस घुमा के दे दिया गया, आधे से अधिक भाग और अग्रणी बता दिया गया। A Chhattisgarh, B Madhya Pradesh, option C Maharashtra, option D Uttar Pradesh. जैसा कि पिछले क्वेश्चंस में था एस वही आंसर इसमें इसका है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न निम्न में से किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है, A Uttar Pradesh, Bihar, option C Madhya Pradesh और ऑप्शन डी महाराष्ट्र। सेम इसका आंसर भी सी होगा। तो बार बार आपसे घुमा फिरा के क्वेश्चंस पूछा जाएगा, अलग अलग सालों में क्वेश्चंस आए हुए हैं। क्वेश्चंस के पैटर्न्स के लिए मैंने इसमें रखा है कि ये देखिए किस तरीके से क्वेश्चंस को, यानी कि एक में बता दिया कि आधे से अधिक, एक में बता दिया अग्रणी, एक में बता दिया कि सर्वाधिक किस प्रांत में है। तो इस तरीके से आपसे अलग अलग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, घुमा फिरा के चीज़ वही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है ए उड़द के दानों में, बी अरहर के दानों में, ऑप्शन सी मटर के दानों में या डी सोयाबीन के दानों में। किसमें सबसे अधिक पाई जाती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी सोयाबीन के दानों में सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीताम्बरी एक प्रजाति है। पीताम्बरी मतलब किसकी प्रजाति है? ए पीली सरसों की, बी सूरजमुखी की, ऑप्शन सी अलसी की और ऑप्शन डी मूंगफली की। किसकी प्रजाति है पीताम्बरी? और इसका ऑप्शन है ए पीली सरसों की एक प्रजाति है पीताम्बरी। तो इसका आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुसुम एक तिलहनी फसल है, इसका वैज्ञानिक नाम है A Glycine max, option B Ricinus communis और ऑप्शन सी है कॉम्बरे कॉर्थेमस टिक टिकोरियस और डी है बंची टॉप। इसका क्या है मतलब कुसुम जो एक तिलहनी फसल है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका सही नाम है कॉर्थेमस टिकोरियस, ऑप्शन सी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न निम्नलिखित में से किस फसल में सबसे ज़्यादा प्रतिशत तेल की मात्रा होती है, यानी कि इसमें सबसे अधिक हमें तेल मिलता है? ए मूंगफली, option B soybean, option C सूरजमुखी और ऑप्शन डी तिल। ये है तेल, चारों ही तेल से रिलेटेड ही फसलें हैं। तो सबसे अधिक इसमें किस में मिलता है तेल? तो इसमें सबसे अधिक तिल में होता है तेल, ऑप्शन डी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीली क्रांति भारत में निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए कृषि उत्पादन, ऑप्शन बी तिलहन उत्पादन, ऑप्शन सी मछली उत्पादन, ऑप्शन डी तिलहन उत्पादन। किससे पीली क्रांति जो हुई थी वो किससे संबंधित है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी तिलहन को पीली क्रांति के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में तिलहन का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? यानी कि A Gujarat, option B Madhya Pradesh, option C Rajasthan और डी है उत्तर प्रदेश। यानी सबसे अधिक तिलहन कौन सा राज्य करता है? तो इसका सही है मध्य प्रदेश ही तिलहन का सबसे बड़ा उत्पादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? एक में फसल है, एक में कीट है, यानी मूंगफली का फली छेदक, ऑप्शन बी का चना है उसका फली छेदक, ऑप्शन सी है धान बंका और ऑप्शन डी है मक्का का तना छेदक। तो इनमें से कौन सा सही सुमिलित नहीं है, यानी कि जोड़ा जो है वो गलत है, वो सही है मूंगफली। मूंगफली में फली छेदक नाम का रोग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आलू मक्का मूंग की फसल फसल चक्र में सघनता है, मतलब आलू मक्का आलू और मूंग की जो चक्र होता है फसल चक्र, उनमें कैसे होगा? A hundred percent, B two hundred percent, option C two hundred fifty percent और ऑप्शन डी थ्री हंड्रेड परसेंट। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी 300% फसल चक्र में सघनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? फसल और प्रजाति। ए मूंगफली के सामने है कौशल, बी सरसों के सामने है वरदान, सी अलसी के सामने है चमत्कार और ऑप्शन डी है चना के सामने है उदय। यानी कि कौन सा सही इसमें मैच द फॉलोइंग नहीं है, तो इसका सही है सी, अलसी के साथ चमत्कार नहीं है, यानी कि ये उसकी प्रजाति नहीं है, ये किसी और की प्रजाति है। तो अलसी के साथ चमत्कार इसकी प्रजाति नहीं है। मूंगफली की कौशल होती है, सरसों की एक प्रजाति वरदान वरदान है और चने की उदय है, लेकिन अलसी के चमत्कार नहीं। ऑप्शन सी इसका ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से कौन सा उद्दीपक फसल है? ए गेहूं, बी मक्का, ऑप्शन सी अरहर और ऑप्शन डी चाय। कौन सी उद्दीपक फसल है? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चाय। गेहूं, मक्का और अरहर ये नॉर्मल फसल है, लेकिन चाय एक उद्दीपक फसल है। तो ये थे इस वीडियो के क्वेश्चंस। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till that have a good bye.